नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, जैसा कि हमने आपके BSc first year botany की फर्स्ट यूनिट स्टार्ट कर दी थी, इससे पहले जो हमने वीडियो अपलोड की थी उसमें आपके हमने शैवाल के जनरल डिटेल्स यानी सामान्य लक्षण के बारे में चर्चा की थी और उसके बाद हमने शैवाल के आवास के बारे में चर्चा की थी। तो आवास को मैं दो मिनट में आपके रिवाइज कर देता हूँ जैसा कि आपको याद रहे। और आपने अगर पहले वाली वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो उस वीडियो को भी ज़रूर देखें, क्योंकि वहाँ से आपको एक या दो नंबर का क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलता है। और अगर आपको वहाँ से अगर बड़ा क्वेश्चन पहुँचेगा तो वह आपको उसके आवास के बारे में पूछेगा। तो आवास के बारे में मैं आपको बता दूँ कि शैवाल को आवास के आधार पर हमने तीन भागों में डिवाइड किया था। तो शैवाल को आपको पूछे कि शैवाल को आवास के आधार पर कितने भागों में डिवाइड किया था। और हमने ये भी चीज़ देखी थी स्टार्टिंग में कि जो एल्गी शब्द है वो लैटिन भाषा के एल्गा शब्द से उसकी उत्पत्ति हुई है, जिसका अर्थ होता है आपके समुद्री खरपतवार। और जो शैवालों का अध्ययन होता है वो आपकी एल्गोलॉजी या फाइकोलॉजी कहलाता है। और जो आपके फादर ऑफ एल्गोलॉजी थे वो तो थे आपके एफ ई फिशर जी थे, और फादर ऑफ आपके इंडियन फाइकोलॉजी थे वो आपके थे एम ओ पी अयंगर जी। और इसके बाद में हमने आवास पढ़ा था। तो आवास के आधार पर शैवाल को हमने तीन भागों में डिवाइड किया था, जलीय आवास वाले शैवाल, स्थलीय आवास वाले शैवाल और आपके थे असामान्य आवास वाले शैवाल। जलीय आवास वाले शैवाल वे होते हैं जो जल में रहते हैं, स्थलीय आवास वाले शैवाल जो सामान्यतः स्थल पर देखने को मिलते हैं, और असामान्य आवास वाले शैवाल जो आपको असामान्य आवास पर देखने को मिलते हैं, जैसे कि अत्यधिक तापमान हो जाए, अत्यधिक बर्फीला स्थान हो जाए, लवणीय मृदा जहाँ ज़्यादा हो लवणीय स्थान हो जाए, ऐसे स्थान पर आपको देखने को मिलते हैं। और आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे आपके thallus organ के बारे में, यानी आपके शैवाल के सुकाय अंगों के बारे में। तो यहाँ से दोस्तों आपको एक बड़ा क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा। तो आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप BSc first year के स्टूडेंट हैं तो आपको मैं बता दूं कि हमारे चैनल पर आपको BSc first year की कंप्लीट क्लासें देखने को मिलेंगी। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और दोस्तों मैं देखता हूं कि आप वीडियो को वॉच भी करते हो, आपको वीडियो पसंद भी आती है, चैनल को आप सब्सक्राइब भी करते हो, परंतु आप वीडियो को लाइक नहीं करते हो। तो अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, इससे हमें मोटिवेट मिलेगा और हम आगे भी आपके लिए ऐसा ही कंटेंट उपलब्ध करवाते रहेंगे। तो दोस्तों चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो टॉपिक रहने वाला है वो हमारा रहने वाला है thallus organ, यानी आपके सुकाय अंग। तो दोस्तों शैवालों का जो पादप शरीर होता है वो जड़ तना पत्तियों में अविभेदित रहता है, यानी बटा हुआ नहीं रहता है। जैसे कि आपने किसी जनरल पेड़ या पौधे को देखा होगा तो आपने देखा होगा कि वह जड़, तना, पत्ती और शाखाओं या फल फूल में बटा हुआ रहता है, जब जहाँ तक आपने देखा होगा। और जो शैवाल होता है वो आपको जड़, तना, पत्तियों में बटा हुआ नहीं रहता है। जैसे आपने किसी जोहड़ के पास, होद के पास, किसी टंक के पास शैवाल ज़रूर देखा होगा, तो आप उसे उठा के देखना कि आप उसमें डिफाइन नहीं कर पाएंगे कि इसमें कौन सी जड़ है, कौन सा तना है, कौन सी पत्ती है। तो इसीलिए इस प्रकार के पादप शरीर को हम thallus कहते हैं। तो ये पहले भी एग्जाम में पूछा हुआ कि thallus किसे कहते हैं, तो आप लिखेंगे शैवाल के पादप शरीर में जड़, तना, पत्तियों में अविभेदित रहता है, यानी उसे बांट नहीं सकते हैं, इस प्रकार के पादप शरीर को thallus कहते हैं।
और साथियों, शैवालों को thallus संगठन के आधार पर निम्न भागों में डिवाइड किया है। इसे thallus का जो संगठन होता है उसके आधार पर इसे दो भागों में डिवाइड किया गया है। एक तो होता है आपका यूनिसेलुलर thallus यानी एक कोशिका thallus, और एक होता है आपका मल्टी सेलुलर thallus यानी बहुकोशिका thallus. तो बात करते हैं हम यूनिसेलुलर thallus के बारे में। तो दोस्तों ये हो जाएगा आपका एक कोशिका thallus. तो आप नाम से भी पता कर सकते हैं कि इस thallus में आपकी एक कोशिका ही पाई जाएगी, इसलिए इसे हम एक कोशिका thallus या यूनिसेलुलर thallus कहते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस प्रकार के thallus में केवल आपकी एक कोशिका ही पाई जाती है, इसलिए इसे एक कोशिका thallus भी कहते हैं। और जो इसमें ये एक सेल पाई जाती है, इसकी संरचना के आधार पर इस thallus को निम्न भागों में डिवाइड किया गया है। तो ये आपके इसके चार टाइप रहने वाले हैं। नंबर एक पर रहेगा आपका राइजोपोडियल, नंबर दो पर आपका रहेगा फ्लैजिलेट, नंबर तीन पर रहेगा आपका नॉन फ्लैजिलेट और नंबर चार पर रहेगा आपका सर्पिल। नंबर एक पर आप देख सकते हैं राइजोपोडियल रहेगा, नंबर दो पर आपका फ्लैजिलेट यानी कसाबिक रहेगा, नंबर तीन पर आपका नॉन फ्लैजिलेट नॉन फ्लैजिलेट यानी अकसाबिक रहेगा और नंबर तीन पर आपका सर्पिल रहेगा। तो दोस्तों बात करें जो आपका यूनिसेलुलर thallus था उसमें आपका नंबर एक पर रहने वाला है राइजोपोडियल। तो दोस्तों वे शैवाल जिनमें आपकी राइजोपोड अंग गमन के लिए होता है उसे हम राइजोपोडियल thallus कहते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार के thallus में आपके गमन के लिए है जो राइजोपोड नामक अंग पाया जाता है, इसलिए हम इसे राइजोपोडियल thallus कहते हैं। इस प्रकार के thallus आपके राइजोक्लोरिस शैवाल में पाया जाता है। ये इसका एग्जाम्पल हो जाएगा कि जो आपके राइजोपोडियल अंग है वो कौन से शैवाल में पाए जाते हैं। तो आपका जो राइजोक्लोरिस शैवाल होता है उसमें आपके राइजोपोड अंग पाए जाते हैं। तो जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि ये जो आपके एक इसमें सेल रहने वाली, इसलिए इसे यूनिसेलुलर में रखा गया है। और ये जो आपको साइड में इसके गमन करने के लिए आपको स्ट्रक्चर दिखेगी, इसे हम राइजोपोड कहते हैं। नंबर दो पर आपका फ्लैजिलेट यानी कसाबिक। तो दोस्तों इस प्रकार के thallus में उपस्थित सेल में कसाबिका पाई जाती है। यह कसाबिका इन शैवालों को गमन करवाने में सहायक होती है। इसमें आपकी सेल यूनिसेलुलर में एक ही सेल रहेगी, ये आपको ध्यान रखना है। और आपके राइजोपोड में गमन के लिए राइजोपोड अंग पाया जाएगा और जो आपके फ्लैजिलेट हैं इनमें आपके गमन के लिए कसाबिका पाई जाएंगी। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा आपका क्लेमाइडोमोनास। ये आपको एग्जाम्पल याद रखने। दोस्तों एग्जाम्पल आप जितने ज़्यादा याद रखोगे उतने ही आपका एग्जामिनर पर प्रभाव पड़ने वाला है दोस्तों। तो एग्जामिनर आपके एग्जाम्पल को देखता है, ना कि डेफिनेशन को। डेफिनेशन आप कैसे भी बनाकर लिख देंगे तो वो उसे मान लेगा, परंतु आपने एग्जाम्पल नहीं लिखा है तो वो आपको कम से कम नंबर देने की कोशिश करेगा। तो एक एक एग्जाम्पल तो आपको याद रखना ही है सभी चीज़ों में। और इसके आगे बात करें तो नंबर तीन पर आपका नॉन फ्लैजिलेट यानी अकसाबिक। इस प्रकार के thallus में उपस्थित सेल में कसाबिकाएं अनुपस्थित होती हैं, अतः इस प्रकार के thallus को अकसाबिक thallus कहते हैं। तो आप इसे नाम से भी डिफाइन कर सकते हैं कि इसमें आपकी कसाबिका नहीं होने वाली है। इसका आपका एग्जाम्पल हो जाएगा क्लोरेला।
नंबर चार पर हम बात करें तो नंबर चार पर आपका सर्पिल। इस प्रकार के thallus में उपस्थित सेल सर्पिल होती है, अतः इसे सर्पिलाकार thallus भी कहते हैं। इसमें जो आपकी thallus की स्ट्रक्चर होने वाली है और thallus के में उपस्थित जो सेल रहेगी वह सर्पिल के आकार में आपको देखने को मिलेगी, इसलिए हम इसे सर्पिलाकार thallus भी कहते हैं। इसका आपका एग्जाम्पल हो जाएगा सर्पिलाइना। और नंबर दो पर हम बात करें तो नंबर दो पर रह, रहने वाला है आपका मल्टी सेलुलर thallus यानी बहुकोशिकीय thallus. तो इसे आप नाम से भी डिफाइन कर सकते हैं कि बहुकोशिकीय, तो इसमें आपकी बहुत सारी कोशिकाएं रहने वाली हैं। तो वे शैवाल जिनके thallus में एक से अधिक सेल प्रेजेंट होती है, ऐसे ऐसे thallus को आपके बहुकोशिकीय thallus कहते हैं दोस्तों, यानी आपके मल्टी सेलुलर thallus कहते हैं। दोस्तों मल्टी सेलुलर thallus में आपको एक डेफिनेशन याद रखनी है, कॉलोनी। ये आपके एग्जाम में पहुंची जाती है, हर बार पहुंची जाती है कि कॉलोनी किसे कहते हैं। तो thallus के इस प्रकार के रूप में thallus की सेल्स का एक समूह पाया जाता है। जो आपका thallus रहेगा उसमें आपकी यूनिसेलुलर में तो मात्र आपकी एक सेल देखने को मिलती थी, लेकिन आपके जो मल्टी सेलुलर है उसमें आपके सेल समूह के रूप में पाई जाएंगे, आपको एक से अधिक सेल आपको देखने को मिलेंगी, इसलिए हम इसे मल्टी सेलुलर कहते थे। और जो ये कोशिकाएं हैं जो एक समूह के रूप में देखने को मिलेंगी इसे हम कॉलोनी कहते हैं। तो दोस्तों जैसे हम सिटी में रहते हैं तो अलग-अलग जगहों को अलग-अलग कॉलोनियों के नाम से बांटा हुआ है। कॉलोनियों के नाम से आप याद रखेंगे कि समूह में रहते हैं लोग, तो कॉलोनी का मतलब हो जाएगा कि thallus में सेल्स का समूह पाया जाता है, इसलिए इसे कॉलोनी कहते हैं। और कॉलोनी के आधार पर इन्हें निम्न भागों में डिवाइड किया गया है। नंबर एक पर आपका मोटाइल कॉलोनी फर्म्स यानी आपकी गतिशील कॉलोनी रहने वाले दोस्तों। इस प्रकार की कॉलोनी में आपकी सेल्स की संख्या व इनका क्रम निश्चित होता है। तो दोस्तों इस प्रकार की कॉलोनी में जो आपकी सेल की संख्या है वो भी निश्चित रहेगी और सेल की जो जमने या स्थित होती है उनका क्रम भी निश्चित होता है। इस कॉलोनी में आपको फ्लैजिलेट यानी आपकी कसाबिक सेल्स परिधि की ओर स्थित होंगी और जो आपकी नॉन फ्लैजिलेट सेल्स होती है वो आपकी मध्य की ओर स्थित होती है। तो दोस्तों जैसे आप इसका डायग्राम भी समझ सकते हैं, ये आपका thallus रहेगा, तो इसमें जो आपकी बीच में रहेंगी वो तो आपकी नॉन फ्लैजिलेट यानी अकसाबिक रहेंगी सेल्स, और जो आपके परिधि की ओर रहेंगी वो आपकी फ्लैजिलेट सेल्स रहने वाली है, यानी उनके ऊपर आपको कसाबिका देखने को मिलेगी जिससे वो शैवाल को गति प्रदान करेंगे। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा आपका वोल्वोक्स। और इस प्रकार की कॉलोनी में आपकी नंबर ऑफ सेल्स रहती है 500 से 1200 तक आपकी नंबर ऑफ सेल्स रहती है। एग्जाम्पल आपका वोल्वोक्स हो जाएगा। वोल्वोक्स शैवाल की कॉलोनी के अंदर की ओर से सेल्स में लैंगिक व अलैंगिक जनन की क्रियाओं में भाग लेती है और परिधि की ओर जो आपकी फ्लैजिलेट सेल्स होती है वो शैवाल को गति कराने में सहायक होती है। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि जो आपको परिधि की ओर जो सेल्स देखने को मिलेंगी उनमें आपको ये उभरे हुए उभार से दिखेंगे तंतुनुमा, इन्हें हम फ्लैजिलेट सेल्स कहते हैं। ये तो आपके शैवाल को गति कराने में सहायक होती हैं और जो आपको अंदर की ओर दिखेंगी ये आपको नॉन फ्लैजिलेट सेल्स दिखेंगी, इनमें आपके फ्लैजिला नहीं पाया जाता है, इसलिए ये नॉन फ्लैजिलेट रहती हैं। ये आप जो आपकी फ्लैजिलेट सेल्स होती हैं यानी कसाबिक सेल्स होती हैं वो तो शैवाल को गति कराने का कार्य करती है और जो अंदर की ओर अकसाबिक सेल्स होती है वो आपके लैंगिक यानी सेक्सुअल और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भाग लेती हैं।
नंबर दो पर है आपका नॉन मोटाइल कॉलोनियल। इस प्रकार की कॉलोनी में सेल्स की संख्या और इनका क्रम अनिश्चित होता है। इस प्रकार की कॉलोनी को प्लेनाब कॉलोनी भी कहते हैं। इसका आपका एग्जाम्पल हो जाएगा टेट्रोस्पोरा। इससे आगे हम बात करें तो आपकी कॉलोनी को नंबर तीन में डिवाइड किया गया आपकी वृक्षाभ कॉलोनी। तो दोस्तों आप इसके नाम से भी इसे पहचान सकते हैं कि वृक्ष, वृक्षाभ मतलब वृक्ष का जिसे आभास होता हो। इस प्रकार की कॉलोनी को अगर आप देखेंगे तो आपको वृक्ष की यानी आपको पेड़ की इमेज नजर आएगी। तो दोस्तों इस प्रकार की कॉलोनी में जो आपकी सेल्स की संख्या और क्रम है जो अनिश्चित होता है, इस प्रकार की कॉलोनी में उपस्थित सेल्स है जो श्लेष्मा की सहायता से जुड़ी हुई होती हैं और जुड़कर एक वृक्ष के समान आपकी संरचना बना लेती है, इसलिए इस प्रकार की कॉलोनी को आपके वृक्षाभ कॉलोनी भी कहा जाता है। तो ये आप डायग्राम में देख सकते हैं कि ये जो आपकी सेल्स हैं इनमें आपकी फ्लैजिलेट सेल्स भी होती है और नॉन फ्लैजिलेट सेल्स भी होती हैं, और ये आपकी जो एक दूसरे से श्लेष्मा द्वारा जुड़कर एक ट्री के समान संरचना बना लेती हैं, इसलिए हम इसे वृक्षाभ कॉलोनी भी कहते हैं। नंबर चार पर हो जाएगी आपकी राइजोपोड फॉर्म। राइजोपोड मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि राइजोपोड में जो शैवाल को गति कराने का कार्य करता है, कि मैंने आपके ऐसे स्ट्रक्चर से संरचना बनाई थी यूनिसेलुलर के अंदर। इस प्रकार की कॉलोनी में एक सेल है जो दूसरी सेल से राइजोपोड की सहायता से जुड़ी हुई होती है और इस कॉलोनी में भी सेल्स की संख्या अनिश्चित होती है। जैसा कि हमने देखा था कि आपके इसमें भी आपकी सेल्स की संख्या अनिश्चित होती है और जो आपका वृक्षाभ है उसमें भी अनिश्चित होती है और जो आपका नॉन मोटाइल है उसमें भी आपकी अनिश्चित होती है। केवल आपकी मोटाइल कॉलोनियल फर्म्स में ही आपकी सेल्स की संख्या निश्चित होती है। तो ये बात को भी आप ध्यान रखेंगे। तो आप डायग्राम में देख सकते हैं कि ये जो मल्टी सेलुलर thallus है ये आपके राइजोपोड के द्वारा आपस में जुड़े हुए हैं, इसलिए राइजोपोड कॉलोनी भी कहते हैं। नंबर पाँच पे है आपका इसमें फिलामेंट्स फॉर्म यानी आपका तंतुनुमा रूप। इस प्रकार की सेल्स में रेखीय क्रम में जुड़ी हुई होती हैं जिससे एक तंतुनुमा संरचना का निर्माण होता है, अतः इस प्रकार के रूप को तंतुल रूप कहा जाता है। आप नाम से भी इसे डिफाइन कर सकते हैं। यह निम्न प्रकार का होता है आपके तंतुनुमा रूप। तंतुनुमा रूप को आपको निम्न भागों में डिवाइड किया गया है। नंबर एक पर होता है आपका शाखित, नंबर दो पर होता है आपका अशाखित और नंबर तीन पर होता है आपका सिफोनियस रूप और नंबर चार पर होता है आपका पेरी पेरिकेमेट्स रूप। तो दोस्तों इसे आपके चार भागों में डिवाइड किया गया है। तो नंबर एक पर बात करें तो आपका हो जाएगा ब्रांच यानी शाखित रूप। इस प्रकार के रूप में आपकी जो सेल्स होती हैं वो शाखाओं में बटी रहती है। इसका इसका आपका एग्जाम्पल हो जाएगा एक्टोकोर्पस। तो आप डायग्राम में देख सकते हैं कि ये शाखाओं में अलग-अलग सेल्स बटी हुई होती हैं।
और दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। इसके बाद में नंबर दो पर रहने वाले आपकी अशाखित। अशाखित में क्या होता है कि इस प्रकार के रूप में जो उपस्थित सेल होती है वो शाखाओं में अविभाजित होती है, यानी आपकी शाखाओं में बटी नहीं होती है। ब्रांच में आपका क्या था कि ये शाखाओं में बटी हुई थी, नॉन ब्रांच में आपकी ये क्या रहेगा कि ये शाखाओं में सेल्स बटी हुई नहीं रहेंगी। नंबर तीन पर आपका सिफोनियस रूप। इस प्रकार के thallus में असंख्य पठीन बहुकेंद्र नलिकाएं पाई जाती हैं जिसे हम साइफोन कहते हैं। इस प्रकार के thallus में साइफोनस फर्म कहते हैं। देखिए सेल्स भी आपको बहुकेंद्रीय पटकों के रूप में देखने को मिलेगी। ब्रांच में क्या था कि आपको ब्रांच के रूप में बटी हुई दिखाई देगी, और नॉन ब्रांच में क्या था आपको बटी हुई नहीं दिखाई देगी, और इसमें आपको जो है अनेक अनेक पटकों के रूप में देखने को सेल्स मिलेगी। इस thallus के आधारी भाग में आपको मूल के समान संरचनाएं भी पाई जाती हैं जिन्हें हम मूलाभास या राइजोट्स कहते हैं। नंबर चार पर आपका पैराकिमेट्स रूप। इस प्रकार के निर्माण आपका तंतुल रूप में होता है। तंतुल रूप का जो शीर्ष भाग है, शीर्ष भाग में जो उपस्थित सेल होती है वो फूलकर एक विभाजित होकर एक फलकनुमा संरचना का निर्माण कर लेती है। या आप इसे ऐसे याद रख सकते हैं कि जो आपके शीर्ष भाग में उपस्थित जो सेल्स होती हैं वो फूल कर एक तंतुनुमा संरचना का निर्माण कर लेती हैं या फलकनुमा संरचना का निर्माण कर लेती हैं, जिसे आपके हम पैराकिनमेट्स रूप का कहते हैं। तो ये दोस्तों आपके thallus शैवाल के अंदर आपके thallus organ या सुकाय अंग रह, रहेंगे। तो ये दोस्तों आपको एग्जाम में बड़ा क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करेंगे, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों अभी तक हमने आपकी दो वीडियो में आपको शैवाल के सामान्य लक्षण और आपके शैवाल के आवास के बारे में बताया था। उसके बाद हमने आपकी thallus organ यानी आपके सुकाय अंग के बारे में बताया। इसके बाद आने वाली वीडियो में हम शैवाल में रिप्रोडक्शन सिस्टम यानी जनन तंत्र भी पढ़ेंगे कि शैवाल में आपके कौन कौन सा जनन पाया जाता है। तो शैवाल में मैं आपको बता दूं कि आपको तीन प्रकार का जनन देखने को मिलता है। नंबर एक पर होता है आपका कायिक जनन, नंबर दो पर होता है आपका लैंगिक जनन और नंबर तीन पर होता है आपका अलैंगिक जनन। ये तीन प्रकार का जनन भी आपको शैवाल में देखने को मिलता है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और आगे आने वाली वीडियो में हम शैवाल के जनन के बारे में देख के चलेंगे। इसी प्रकार हम कंप्लीट सिलेबस को बहुत ही शानदार तरीके से शानदार नोट्स के द्वारा करते रहेंगे। और दोस्तों मैं आपको एक बात और बता दूं कि डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, क्योंकि एग्जाम टाइम में आपको जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, जो भी मैं आपको नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा वो टेलीग्राम के माध्यम से ही करवाऊंगा। और दोस्तों मेरा ये मानना है कि आपको वीडियो के साथ के साथ आपको पेन और कॉपी लेके बैठना है और साथ के साथ अपने नोट्स बनाते हुए चलना है। नोट्स बनाओगे तो आपको एग्जाम टाइम में दोबारा से वीडियो नहीं देखने को मिलेगी। अगर आप एग्जाम टाइम में भी वीडियो दोबारा से खोल के बैठ जाओगे तो आपका टाइम ख़राब हो जाएगा। तो आपको मेरी एक ही रिक्वेस्ट रहेगी कि आप अभी से ही नोट्स बनाते हुए चले, साथ के साथ वीडियो में जो मैं बोल रहा हूँ वीडियो को रोक लिया, स्क्रीनशॉट ले लें और नोट्स बनाते हुए चले। Thank you दोस्तों।